देखिए अभी हम जैसे हमने परसो बताया थे कि कल से हमारा टेमपरेचर घट जाएंगे तो अभी भी टेमपरेचर अगर आप देखते हैं तो हीट वेग रियलाइज नहीं हुआ है अभी एका दुका जगह में आपका जैसे यह जो बेल्ट है ना इसमें आपका नौथ राज है पर हीट वेव कहीं पर भी नहीं पहुंचा है और यह जो वेदर सिस्टम आया है और जिसके चलते हुए अभी नौट वेस्ट इंडिया में काफी बारेश और विजली का चल रहा है और जो आपका बंगाल और विहार जार्खन उरिसा इन सभी में जगह में जो थंडर करते हम उमीद करें कि टेंपरेश थोड़ा घटेगा तो हीट वेव का स्थीति अभी लग नहीं रहाए आएगा ज्यादा चार-पास दिन के अंदर देखिए टेंपरेशर डाउन तो अभी आज वेदर है तो आज तो तो तेंपरेशर डाउन रहेगा ही तो कल भी थोड़ा जादा कुछ बढ़ने का संभावना नहीं है आपका दो तिन दिन के बाद से थोड़ा बहुत दिल्ली मगर यह सब इलाके में और एक वेस्टन डिस्टरमिस भी आ रहा है तो दिल्ली इलाके में जादा हम टेंपरेशर राइस का उमीद महीं कर रहे हैं अभी थोड़ा तो क्योंकि नॉर्मल से काफी नीचे चला गया है तो अभी बढ़के अपना नॉर्मल स्थिती में आ जाएगा अगले तीन चार दिन में मगर हीट वेव जैसे स्थिती हम उमीद नहीं करें अभी प्रेडिक्शन आपको तो मिल गया है कि हमारा ऑंसेट का डेट है फर्स जून ह हमने दिया है थोड़ा डिलेड आएगा और उसका फॉर्स जून दिया है जिसका प्लस माइनस फॉर डेज का होगा तो हम अभी भी उसके स्थिक हैं देखें मॉनसून वेव है यह ट्रेन नहीं है कि आप टाइम में लाएंगे कि फर्स जून आया नहीं है सरकार कुछ ने ग करेंगे जरूर आपको इंटिमेट करेंगे